हेलो फ्रेंड्स, फिर से स्वागत है एक नई वीडियो में। फ्रेंड्स, इस वीडियो के अंदर बात करने वाला हूँ, आपका भी wifi connect nahin ho raha hai, बार बार ऑन ऑफ हो जा रहा है वाईफाई और कनेक्टिंग problem में हो रहा है। तो इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूँ इस प्रॉब्लम को कैसे फिक्स करेंगे। अगर इस चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक कीजिएगा ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो का अपडेट मिलता रहे। तो फ्रेंड्स, चलिए जानते हैं किस तरीके से ईजिली आप अपने फ़ोन में इस फीचर्स का इस्तेमाल कर सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं मेरे पास है जो फ़ोन है वो Redmi 9A है और इसमें आपको बताने वाला हूँ इस फीचर्स का इस्तेमाल कैसे करेंगे। ठीक है, चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको जाना होगा सेटिंग में। सेटिंग में जाने के बाद कुछ इस तरीके का इंटरफेस दिखेगा। उसके बाद आपको क्या करना होगा, यहाँ पे आपको बहुत सारे ऑप्शन देख सकते हैं। यहाँ पे ये रहा वाईफाई और यहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपको यहाँ पे एडिशनल सेटिंग में जाना है और आप देख सकते हैं यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पे ये रहा एडिशनल सेटिंग, यहाँ से आपको मैनेज सेव नेटवर्क पे क्लिक करना है और यहाँ पे आप देख सकते हैं जो भी आपका नेटवर्क अवेलेबल हो उन सबको फॉरगेट कर देना है जो आपने पहले से सेटिंग में किया होगा। ठीक है, और उसके बाद आपको क्या करना है, फॉरगेट करने के बाद एक चीज़ और करना है, आपको इधर से जाना है सेटिंग में और यहाँ पे आपको सिम कार्ड नेटवर्क पे क्लिक करना है और उसके बाद एयरटेल, आइडिया, वोडाफोन जो भी सिम हो उस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको जो यहाँ पे दिखेगा एक्सेस नेम पॉइंट, इस पर क्लिक करना है और यहाँ पे रीसेट का ऑप्शन दिखेगा, आपको इसको रीसेट कर देंगे। आप देख सकते हैं हमारा रीसेट हो चुका है। अब आप प्रॉब्लम आपका सॉल्व हो चुका होगा। ठीक है, और आपका प्रॉब्लम फिर भी सॉल्व नहीं होता है तो एक लास्ट ऑप्शन बचता है जो कि आप इजीली उसको भी फिक्स कर सकते हैं। इसके लिए आपको सेटिंग में जाना होगा। उसके बाद आपको यहाँ पे एडिशनल सेटिंग दिखेगा, इस पर क्लिक करना होगा और यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस देखने को मिलता है। एक्सेसिबिलिटी देख सकते हैं यहाँ पे, और यहाँ पे रीसेट एंड बैकअप का ऑप्शन नहीं दिख रहा है तो कोई बात नहीं, यहाँ पे हम सर्च बार में सर्च कर लेंगे। यहाँ पे सर्च करने का ऑप्शन होता है रीसेट, रीसेट का ऑप्शन आ जाएगा। उसके बाद इरेज ऑल डेटा का ऑप्शन दिखेगा, इस पर क्लिक करना है और यहाँ से erase all data, phone, file वगैरह, ध्यान रखिएगा फ़ोटोज़, वीडियोज़ वगैरह सब उड़ जाएगा क्योंकि आपका बिल्कुल नया जैसा फ़ोन हो जाएगा अगर आप इसको रीसेट करते हैं यहाँ से तो। ठीक है, और जैसे ही रीसेट करेंगे आपका प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगा और इजीली आप इसका इस्तेमाल कर पाएंगे। ठीक है, अगर फिर भी सॉल्व नहीं होता है तो, तो समझ लीजिए हमने सारा पैतरा आजमा लिया है। रीसेट एक ऐसा ऑप्शन होता है जो कि लास्ट ऑप्शन होता है और इसके बाद भी प्रॉब्लम सॉल्व ना हो तो आपको सर्विस सेंटर जाने की ज़रूरत पड़ेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार and good bye, take care.